नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है CompetitionCommunity में। मैं हूं आनंद कुमार और आज के इस लेक्चर में हम नेशनल इंटरनेशनल करंट अफेयर का MCQs डिस्कस करने वाले हैं। और इसे शुरू करने से पहले मैं कुछ बातें जो है आप लोगों को बता दूं जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। जैसे आप लोगों को पता है कि CompetitionCommunity का current affairs का नया प्रोग्राम शुरू हुआ है जिसका नाम है current affairs का नया क्लेवर नया फ्लेवर। और इस प्रोग्राम के तहत आप पूरे हफ्ते भर अलग अलग सब्जेक्ट्स के आधार पे, यानी कि current affairs को सब्जेक्ट से रिलेट करके पढ़ाया जा रहा है। पॉलिटी निखत मैम और इकोनॉमिक्स का करंट अफेयर सब्जेक्ट से रिलेट करके आकाश सर और science and tech plus environment Hemant sir deal कर रहे हैं। और उनके अलावा जितने भी टॉपिक्स बच जाते हैं वो आज के इस वीडियो में एमसीक्यू बेस्ड पे आपको मिलने वाला है। और इसके अलावा जो टॉपिक्स भी उन लोग पढ़ा रहे हैं तो उसके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का क्रक्स भी आपको इसी वीडियो में मिलने वाला है, यानी कि उनके क्वेश्चंस का डिस्कशन भी और एक्सप्लेनेशन भी इस वीडियो में किया जाएगा। तो पूरे हफ्ते भर आप इस सीरीज से जरूर जुड़े, कंसिस्टेंसी मेंटेन जरूर करें, हमारे साथ बने जरूर रहें, क्योंकि एग्जाम शॉर्टकट तरीके से नहीं निकल सकता। इसीलिए करंट अफेयर का यह विस्तृत प्रोग्राम है ताकि आप सब्जेक्ट से रिलेट करके साथ में आपका सब्जेक्ट का भी रिवीजन होता रहे और साथ में आप करंट अफेयर को भी बेहतर समझ के साथ पढ़ सके। इसीलिए इस प्रोग्राम को शुरू किया गया है। हमारा उद्देश्य सिर्फ एक है कि बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी का कंटेंट आप तक डिलीवर किया जाए। तो आपका काम यह है कंसिस्टेंसी मेंटेन करना। हम कंसिस्टेंटी, कंसिस्टेंसी जो है मेंटेन, मेंटेन करेंगे, लेकिन आपको भी करना पड़ेगा। ठीक, चलिए तो आज के इस वीडियो में 1 मार्च से लेकर 26 मार्च तक के, हालांकि आज हम शुरू कर रहे हैं यानी कि मेरा पहला वीडियो है, तो इसलिए पूरे मार्च भर को मैंने इसमें कवर कर लिया है, क्योंकि हमारा करंट अफेयर का नया क्लेवर नया फ्लेवर जो है वो मार्च में शुरू हो चुका है, शुरुआत से ही फरवरी में ही शुरू हो गया था, बीस इक्कीस फरवरी से। तो पूरे मार्च भर का कंटेंट इसमें उपलब्ध है। इसके अलावा जो अगला वीडियो अब आएगा यानी कि अगले फ्राइडे को नेशनल इंटरनेशनल करंट अफेयर का MCQs, वो साप्ताहिक शुरू हो जाएगा। तो बस इस वीडियो में थोड़ा सा कंटेंट ज़्यादा होगा, यानी कि वीडियो का लेंथ ज़्यादा होगा, तो मैनेज कीजिएगा और अगले हफ्ते से हम कंसिस्टेंट वे में ही साप्ताहिक इसको शुरू करेंगे। ठीक, इसके अलावा इस वीडियो का या फिर जितने भी current affairs के आपको लेक्चर्स प्रोवाइड कराए जा रहे हैं यूट्यूब के माध्यम से, उसका पीडीएफ आपको कहीं भी किसी भी माध्यम से उपलब्ध नहीं कराया जाएगा। जो भी कंटेंट यहाँ पढ़ाया जा रहे हैं इन सभी कंटेंट का क्रक्स या फिर ये कंटेंट जो है आपको CompetitionCommunity के मैगजीन में मिलेगी और ये मैगजीन मार्केट में अवेलेबल है अप्रैल एडिशन का, तो ये मार्केट से आप परचेस कर सकते हैं। छत्तीसगढ़ के सभी प्रमुख किताब घरों में ये उपलब्ध है, यानी कि सभी शहरों के सभी प्रमुख किताब घरों में उपलब्ध है, वहां से आप प्राप्त कर सकते हो।
लिमिटेड पहला एडिशन था इसलिए लिमिटेड कॉपी ही प्रिंट कराया गया है। तो आप जितना जल्दी मार्केट में पहुंच जाओगे अपने नज़दीकी बुक स्टोर बुक स्टोर पर, तो वहां से आप प्राप्त कर सकते हो। लेकिन फिर भी अगर किसी तरह से इस मैगजीन से रिलेटेड कंफ्यूजन है या नहीं मिल रहा है तो अधिक जानकारी के लिए आप इस नंबर पे कॉल कर लें, 7747901111। ठीक, हमसे जुड़ना चाहते हैं, बेहतरीन कंटेंट के साथ में प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो CompetitionCommunity का मोबाइल एप्लीकेशन, ये स्कैनर को स्कैन करके आप डाउनलोड कर सकते हो। Direct CompetitionCommunity Google Play पे स्टोर पे सर्च करके भी वहां से भी डाउनलोड कर सकते हो। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, यूक्रेन में भारतीय नागरिकों को वापस स्वदेश लाने के उद्देश्य से ministry of foreign affairs Bharat सरकार के द्वारा किस अभियान की शुरुआत की गई है? Vande Bharat mission, operation Devshakti, operation Rahat या फिर ऑपरेशन गंगा। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा? ऑपरेशन गंगा। अभी प्रेजेंट टाइम पर रूस और यूक्रेन के बीच वॉर छिड़ा हुआ है। वहां पे कई ऐसे भारतीय रहते थे जो कि फंसे हुए थे और किसी न किसी वजह से वो परेशान हो रहे थे इस युद्ध से। तो उन्हें भारत से वापस लाने के लिए एक जो है ऑपरेशन चलाया गया जिसका नाम रखा गया था ऑपरेशन गंगा। यहां से लगभग 20,000 भारतीयों को इस ऑपरेशन के जरिए बाहर निकाला गया है। इसके अलावा कुछ और रिसेंट ही ऑपरेशंस की बात करें जो कि विदेशों से भारतीयों को वापस लाने के लिए चलाया गया था, उसमें एक आपका वंदे भारत मिशन भी है। इस मिशन की शुरुआत कब की गई? तो इस मिशन की शुरुआत आपका 2020 में किया गया था, कोविड नाइन्टीन के दौरान विदेशों में फंसे हुए भारतीयों को वापस स्वदेश लाने के लिए। तो कौन कौन सा कब ऑपरेशन चलाया गया है ये आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसीलिए आप इन्हें ध्यान में रखेंगे। अब हम ऑपरेशन देवशक्ति की बात करते हैं तो ये भी हाल फिलहाल में ही चलाया गया है। कब चलाया गया है? तो ये ऑपरेशन वर्ष 2021 में आपका चलाया गया था। क्यों चलाया गया था? तो अफगानिस्तान पर तालिबान के कब्जे के बाद अफगानिस्तान से भारतीयों को वापस देश लाने के लिए ऑपरेशन देवशक्ति चलाया गया 2021 में। ऑपरेशन राहत की अगर हम बात करें तो ऑपरेशन राहत चलाया गया था 2015 में यमन क्राइसिस के दौरान, वहां से भारतीयों को वापस लाने के लिए ये कैंपेन आपका चलाया गया था। चलिए ठीक है, तो ये चारों ऑपरेशंस के बारे में आपको याद रखना होगा। साथ में आप यूक्रेन जो वॉर छेड़ा हुआ है तो यूक्रेन के बारे में भी आपको पता होना चाहिए और उसका आसपास का ज्योग्राफिकल लोकेशन किस प्रकार से है वो भी पता होना चाहिए, क्योंकि यहां से भी आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। यूक्रेन की अगर हम टोटल एरिया की बात करें तो ये है छह लाख तीन हजार छह सौ अट्ठाईस किलोमीटर स्क्वायर का इसका टोटल एरिया है। पॉपुलेशन की यहाँ की अगर हम बात करें तो इसका पॉपुलेशन है आपका देख सकते हो चार करोड़ ग्यारह लाख सड़सठ हजार तीन सौ छत्तीस। यूक्रेन के अगर मैप पे आप ध्यान रखोगे तो ये पूर्वी यूरोप का और यूरोप का दूसरा सबसे बड़ा देश है एरिया वाइज में। रसिया सबसे पहले नंबर पे है, क्योंकि रसिया को अगर आप देखोगे तो वो लैंड अपना यूरोप के साथ में भी साझा करता है और एशिया के साथ में भी साझा करता है। यूरोप में अगर हम रसिया को काउंट करें तो वो एरिया वाइज में सबसे बड़ा कंट्री है और एरिया वाइज में यूरोप का दूसरा सबसे बड़ा कंट्री है यूक्रेन। इस बात को भी ध्यान रखिएगा, पूर्वी यूरोप में ये आता है। और इसके आसपास के कंट्रीज का नाम भी याद रखना, जैसे पोलैंड हो गया, बेलारूस हो गया, ऊपर साइड में चले जाओगे तो रसिया आ जाता है, इधर रोमानिया आ जाता है। तो इस तरह से इसके कुछ पड़ोसी कंट्रीज के बारे में भी याद रखना। यूक्रेन के नीचे में ये वाला हिस्सा आप देखते हो क्रीमिया के रूप में, जिसे 2014 के समय इस पर हमला करके रसिया ने अपने अंदर मिला लिया था, यानी कि इस पर जो अधिकार है पूरी तरह से किसका है, रशिया का है। एक बहुत इंपॉर्टेंट सी यहां पर है जो कई बार एग्जाम्स में पूछा गया और बहुत इंपॉर्टेंट है और बार बार ये सुर्खियों में भी रहता है। पहला ब्लैक सी के बारे में सुर्खियों में इसलिए था, हाल फिलहाल के समय में अगर मैं बात करूं तो 2020 और 21 के दौरान यहां पर नेचुरल गैस का एक बहुत ही बड़ा भंडार मिला था, किसे, तुर्की को मिला था। और ब्लैक सी, ये कहीं ना कहीं जो युद्ध हो रहा है उस पर एक पॉइंट ये भी है कि रसिया का जो नजर है वो कहीं ना कहीं ब्लैक सी पे भी है, क्योंकि इन कंट्रीज के बीच में जो भी ट्रेड का एक सुगम मार्ग है वो ब्लैक सी ही है। तो इसीलिए इन कंट्रीज का नजर ब्लैक सी पे भी रहता है और इस ब्लैक सी में सुगमता से व्यापार होता रहे, इसीलिए एक कन्वेंशन हुआ था। उस कन्वेंशन को हम क्या कहते हैं, मॉन्ट्रो कन्वेंशन, जो कि 1936 में हुआ था। ये कन्वेंशन इसलिए हुआ था ताकि ब्लैक सी के जरिए जो है इन कंट्रीज में व्यापार सुगमता से होता रहे। यूक्रेन के बारे में कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आप लोग ध्यान रखना, जैसे पहला, सबसे खूबसूरत लड़कियों का देश कहा जाता है यूक्रेन को। एग्रीकल्चर सेक्टर में पूरे वर्ल्ड में वो तीसरे नंबर पे है। तो इस तरह से यूक्रेन के बारे में आप कुछ पॉइंट्स याद रखिएगा। एक पॉइंट और याद रखिएगा कि सबसे गहराई में मेट्रो ट्रेन चलाने वाला कोई देश जो है वो यूक्रेन ही है। ठीक, बढ़े आगे। अगला क्वेश्चन, हाल ही में चर्चा में रहा नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन यानी कि उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन के वर्तमान सदस्यों की संख्या कितनी है? ऑप्शन 27, 28, 30, 29 और 30। नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन एक मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे होता है ना जी ट्वेंटी हो गया, जी सेवन हो गया, ब्रिक्स हो गया, संघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन हो गया, तो ये मल्टीपल ऑब्जेक्टिव वाले ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें मुख्य फोकस होता है इकोनॉमिक्स पे, सिक्योरिटी पे या फिर एनवायरनमेंट पे, तो ये उसके मुख्य फोकस होते हैं। इसीलिए जो नाटो ऑर्गेनाइजेशन है, इसके अलावा जो नाटो ऑर्गेनाइजेशन है यानी कि North Treaty Organisation, North North Atlantic Treaty Organisation, यह एक मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन है जो 30 देशों का समूह है। तो नाटो में 30 सदस्य देश हैं वर्तमान समय में, और रूस और यूक्रेन के बीच में जो वॉर छिड़ा हुआ है उसका एक वजह यह भी है क्योंकि यूक्रेन जो है नाटो में शामिल होना चाहता था और रसिया इसके बिल्कुल खिलाफ था। क्यों खिलाफ था और नाटो से रसिया को क्यों प्रॉब्लम होता है, इस पर भी हम थोड़ा सा डिस्कस जरूर करेंगे। लेकिन सबसे पहले आप नाटो के फॉर्मेशन, फॉर्मेशन कब हुआ था ये बात याद रखिएगा। तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद 4 अप्रैल उन्नीस को 12 संस्थापक देशों के द्वारा नाटो का जो है स्टैब्लिशमेंट किया गया था। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? बेलारूस में। जब इसे स्टैब्लिश किया गया था तो कहाँ स्टैब्लिश किया गया था? तो इसे स्टैब्लिश किया गया था वॉशिंगटन डीसी, जो कि अमेरिका में स्थित है। टोटल मेंबरशिप, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि 30 देश इसके वर्तमान समय में मेंबर हैं। अब नाटो को स्टैब्लिश करने के पीछे का मुख्य उद्देश्य भी आपको पता होना चाहिए। तो क्या था इसका मुख्य उद्देश्य? सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद देखा गया कि बहुत सारे ऐसे कंट्रीज थे जिन्होंने मिलकर सोवियत यूनियन के खिलाफ लड़ाई लड़ा था। जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ तो जो भी कंट्रीज एक साथ मिलकर लड़ रहे थे उन्हें डर था कि बाद में उन पर सोवियत यूनियन अटैक कर सकता है। तो यही समस्या को दूर करने के लिए नाटो को स्थापित किया गया और ऐसा कहा गया कि अगर मान लो किसी एक देश पर हमला कोई करता है तो ऐसा माना जाएगा कि उसने नाटो पर हमला किया है और पूरा देश जो है एक साथ मिलकर लड़ेंगे। ये पहला ऑब्जेक्टिव था। दूसरा ऑब्जेक्टिव ये था कि पश्चिमी यूरोप में साम्यवादी राजनीतिक विचारधारा का जो प्रसार है वो तेजी से बढ़ रहा था। इसे काउंटर करने के लिए भी नाटो को स्टैब्लिश किया गया। नाटो से रिलेटेड एक फैक्ट और आपको याद रखना है। वर्ष 2001 में अमेरिका पे आतंकवादी हमला होता है और उस हमले के बाद नाटो के संविधान में आर्टिकल 5 को जोड़ा जाता है। ये नाटो का आर्टिकल 5 क्या है? तो नाटो का आर्टिकल 5 ये कहता है कि अगर कोई देश या फिर कोई भी नाटो के सदस्य देश में से किसी भी देश पे हमला करता है तो वो उस देश पे हमला नहीं माना जाएगा, वो पूरे नाटो पे हमला माना जाएगा। तो इसीलिए रसिया इस बात को ये समझता है कि नाटो का गठन ही उसके खिलाफ किया गया है, तो इसीलिए बार-बार नाटो का विरोध जो है वो रसिया के द्वारा किया जाता है। ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको याद रखना बहुत जरूरी है, याद रखिएगा। ठीक, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन से समर्थन वापस ले लिया है? इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन आपको याद होगा पृथ्वी से 400 किलोमीटर की ऊंचाई पे स्थापित है। और एक फैक्ट और भी याद रखिएगा कि जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है इसका स्पीड 28,000 किलोमीटर पर आवर है और ये जो है 90 घंटों में पृथ्वी का पूरा एक चक्कर लगा लेता है। और इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन लॉन्च कब किया गया था, अगर हम इसकी बात करें तो इसे लॉन्च किया गया था 1998 में। 5 देशों के द्वारा इसे लॉन्च किया गया था और 5 देशों द्वारा इसे वर्तमान समय में संचालित भी किया जाता है। अमेरिका है, रूस है, जापान है और यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी भी है और इसके अलावा कनाडा है।
और ये पांचों देशों का इसमें रोल बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो इस क्वेश्चन के अनुसार जो आपका आंसर होगा, हाल ही में रूस जो है अपना समर्थन वापस ले लिया है, तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी रूस। Space station, international space station के बारे में आप कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को यहां पर समझ लीजिए। जैसे इसका अगर हम लेंथ की बात करें तो इसका लेंथ है आपका 73 मीटर, और अगर हम इसके विड्थ की बात करें तो ये लगभग 101 मीटर के आसपास इसका विड्थ है। ठीक है, तो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के बारे में ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स याद रख लीजिए। और इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के बारे में कुछ सालों पहले जो भारतीय मूल की अमेरिकी नागरिक थी सुनीता विलियम्स, इन्होंने लगभग छः महीने तक इस इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में रहा था। और ऐसा कहा जाता है कि अगर रसिया अपना समर्थन वापस ले लेता है इस या फिर ले लिया है तो इसके क्या नुकसान हो सकते हैं। ये नुकसान भी हो सकता है कि अगर टेक्निकल सपोर्ट रसिया अपना वापस ले रहा है तो यह स्पेस स्टेशन कहीं भी किसी भी समय गिर सकता है, यानी कि नष्ट हो सकता है, ऐसा भी कहा जा रहा है। चलिए इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है वो है ऑक्सफोर्ड इकोनॉमिक्स के रिपोर्ट के मुताबिक यूट्यूब क्रिएटर्स ने वर्ष 2020 में भारतीय अर्थव्यवस्था में कितने करोड़ रुपए का योगदान दिया। यह बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है आपका प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के लिए भी और मेंस एग्जामिनेशन के लिए भी, वैल्यू एडिशन के लिए बहुत काम आ सकता है। तो भारतीय जीडीपी में कितना कंट्रीब्यूट कर रहे हैं यूट्यूबर्स जो क्रिएटर्स हैं वर्ष 2020 में, तो इसका आंसर होगा 6,800 करोड़ रुपए। बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। कुछ और आंकड़े इससे रिलेटेड अगर आप देखोगे तो 6,83,900 ऐसे लोग हैं जिनको फुल टाइम जॉब दे रहे हैं इस समय, वर्तमान समय में यूट्यूब क्रिएटर्स। तो ये भी एक बहुत बड़ी बात है, जॉब क्रिएशन का भी काम भारतीय यूट्यूबर्स कर रहे हैं। और इसके अलावा 80% ऐसे एंटरप्रेन्योर्स हैं जिन्होंने पॉजिटिव इंपैक्ट माना है कि यूट्यूब का उनके ग्रोथ में कहीं ना कहीं पॉजिटिव इंपैक्ट हमको पड़ा है। तो ये सब जो डेटा है आप याद रख सकते हो, कहीं ना कहीं पर काम आएगा वैल्यू एडिशन के तौर पर। इसके अलावा यहां पर आप देखोगे तो 72% क्रिएटिव जो एंटरप्रेन्योर्स हैं वो इस बात से एग्री करते हैं कि जो गूगल पे ऐड चलता है या फिर गूगल जो एड्स के जरिए या फिर उनको जो प्रमोट करता है उससे कहीं ना कहीं उनके जो इनकम रिसोर्सेज हैं उसमें वृद्धि देखने को मिला है। इसके अलावा वर्ष 2020 में 40,000 ऐसे यूट्यूब क्रिएटर्स थे जिनके सब्सक्राइबर्स 1 लाख से ज़्यादा थे और ये पर ईयर 45% के हिसाब से ग्रो कर रहे हैं। और भारत का जो 95% म्यूजिक इंडस्ट्री है वो ये मानती है, यानी कि जो म्यूजिक इंडस्ट्री है उसमें से मानने वालों की संख्या 95% है कि उनके म्यूजिक को ग्लोबली पहुंचाने में जो मदद कर रहा है वो आज के समय पर यूट्यूब कर रहा है। तो इस कुछ पॉइंट्स को याद रखिएगा, आपके लिए काम आ सकता है। अगला पॉइंट, भारत में महिला, भारत में महिलाओं के मानसिक स्वास्थ्य में सुधार के उद्देश्य से महिला और बाल विकास मंत्रालय द्वारा नीमहंस बेंगलुरु के सहयोग से किस परियोजना की शुरुआत की गई है? ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखो, खासकर कोविड नाइन्टीन के बाद से आप देखोगे तो एक मेंटल हेल्थ बहुत बड़ा जो है प्रॉब्लम बनते जा रहा है, चाहे वो बच्चों की बात करें, चाहे वो यंग एज की बात करें, तो इस तरह का प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा बढ़ रही हैं। तो हाल ही में women and child development ministry द्वारा खासकर महिलाओं में जो मेंटल, चाहे एंजाइटी की बात कर लो, चाहे डिप्रेशन की बात कर लो, तो इस तरह के प्रॉब्लम्स को ख़त्म करने के लिए और इसका सॉल्यूशन निकालने के लिए स्त्री मनोरक्षा परियोजना की शुरुआत की गई है। तो क्या है ये स्त्री मनोरक्षा परियोजना, इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आप लोग याद रखिएगा। इसे शुरू किया गया है पूरे भारत भर में और ये प्रोग्राम जो है कहां पर शुरू होगा, वन स्टॉप सेंटर, जो कि खासकर महिलाओं के लिए बनाया गया कि महिलाओं को अगर किसी तरह से कोई दिक्कत होता है तो इस वन स्टॉप सेंटर पे जाके वहां सॉल्यूशन पा सकती हैं। और यही वन स्टॉप सेंटर पे जो है महिलाओं को जो भी उनका मेंटल हेल्थ इशू है वो यहाँ पर डिस्कस कर सकती है, वहाँ पर इसका समाधान जो है वो मिल सकता है। और इस कोविड अवधि के दौरान वन स्टॉप सेंटर ने बेहतरीन कार्य भी किया है और ये काफ़ी न्यूज़ में रहा था। और आज भारत में पूरे देश भर में देखोगे तो 700 वन स्टॉप सेंटर जो है प्रेजेंट टाइम पर कार्यरत हैं। और इसके अलावा ऑप्शन में जो कुछ और दिया हुआ है उसके बारे में भी देख लीजिए। राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य कार्यक्रम, इसे शुरू किया गया था आपका 1982 में। और इसके अलावा आपका मेंटल हेल्थ केयर एक्ट भी भारत सरकार द्वारा 2017 में एक एक्ट पारित किया गया था जिसका नाम था मेंटल हेल्थ केयर एक्ट 2017, ताकि इसके लिए एक अलग से फंड की व्यवस्था किया जा सके, इसके लिए एक अलग से बॉडी को स्टैब्लिश किया जा सके। तो इस तरह से भी कुछ यहाँ पर प्रोग्राम आप ध्यान में रख सकते हैं और इसे भी याद रख सकते हैं। और राष्ट्रीय टेली मानसिक स्वास्थ्य कार्यक्रम, ये कोविड नाइन्टीन के दौरान जो मेंटल हेल्थ इशूज से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आ रहा था इसके लिए प्रोग्राम शुरू किया गया था। तो ये सारी चीज़ों को भी आप ध्यान में रखिएगा। अगला जो टॉपिक है राष्ट्रीय, और इसके बाद अगला जो टॉपिक है पांचवी संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा का आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका आयोजन जो है वो केन्या की राजधानी नैरोबी में किया गया है। इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स याद रखिएगा। केन्या की राजधानी नैरोबी में जो है 28 फरवरी 2022 से लेकर 2 मार्च 2022 तक पांचवा संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा का आयोजन किया गया। और ये इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि 175 देशों ने यहां पर प्लास्टिक प्रदूषण संकट को समाप्त करने के लिए वैश्विक प्लास्टिक संधि पर हस्ताक्षर किया है, ताकि जो प्लास्टिक जैसा समस्या जो पूरे देश भर में, पूरे विश्व भर में देखने को मिल रहा है, जिससे पॉल्यूशन क्रिएट बहुत ज़्यादा हो रहा है, उसे खत्म करने के लिए पूरे देश भर, पूरे विश्व से 175 कंट्रीज ने जो है इस संधि पर हस्ताक्षर किया है, जिसे ग्लोबल प्लास्टिक ट्रीटी के रूप में कहा जा रहा है। और ये कानूनी रूप से बाध्यकारी वैश्विक संधि पर सहमति व्यक्त किया, यानी कि कानूनी रूप से बाध्यकारी भी है कि इसे आपको खत्म करना ही करना है। यह जो है, और अगर आप देखोगे तो यह अपने आप में एक पहला संधि है जो कि प्लास्टिक को कानूनी, प्लास्टिक को खत्म करने के लिए कानूनी रूप से बाध्यकारी माना गया है। और 1950 के दशक से प्लास्टिक युग के बढ़ने के बाद से अगर आप देखोगे प्रेजेंट टाइम पर 9 बिलियन टन से भी अधिक अभी वर्तमान समय में पूरी दुनिया में ऐसे प्लास्टिक हैं जिसका निपटारा नहीं किया गया है। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हो जाते हैं, तो इन बातों को आप ध्यान जरूर रखिएगा। इसके अलावा अगर कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखें, भारत का अगर हम डेटा देखें तो भारत में जो है छब्बीस हजार टन पर डे प्लास्टिक का उत्पादन किया जाता है, जिसमें से दस हजार टन जो है इसका कोई समाधान नहीं होता, यानी कि कहीं भी इसे डिकम्पोज नहीं किया जाता। तो ये दस हजार एकत्र ही नहीं होते हैं, आप कह सकते हो। तो प्लास्टिक पॉल्यूशन जो है एक बहुत बड़ी समस्या बन चुकी है पूरी दुनिया के लिए, और इसे खत्म करने के लिए इस तरह के प्रोग्राम शुरू किया गया है। चलिए अगला जो है, हाल ही में भारतीय रेलवे द्वारा रेल दुर्घटना को रोकने के उद्देश्य से एक टक्कर रोधी प्रणाली का सफल परीक्षण किया गया है। और इस प्रणाली का जो है नाम क्या दिया गया है, यानी कि दो ट्रेन अगर एक ही पटरी पे आमने सामने आ जाते हैं तो टक्कर होता है और बहुत बड़ी दुर्घटना होती है, और एक ही ट्रेन अगर दो पटरी पे आ जाए तो उसे सेंसर के जरिए कैसे रोका जा सकता है, फिर कैसे ऑटोमेटिक कंट्रोल किया जा सकता है। तो इसीलिए एक टक्कर रोधी प्रणाली भारतीय रेलवे ने विकसित किया है, जिसका नाम दिया गया है कवच। बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, आपसे यहां से प्रश्न जो है वो पूछा जा सकता है। अब कवच से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आप याद रखिएगा, यहां से पूछा जा सकता है। भारतीय रेलवे द्वारा विकसित किया गया है, अब स्वदेशी रूप से विकसित किया गया है कि टोटली जो है वो मेक इन इंडिया के तहत इसका विकास किया गया है, और इसे ट्रेन कॉलिजन अवॉइडेंस सिस्टम यानी कि टीसीएस के से भी जाना जाता है, और इसे 2012 से ही विकसित किया जा रहा था, और 2016 में पहली बार इसका जो है फील्ड पर परीक्षण किया गया, और वर्तमान में ये दक्षिण मध्य रेलवे क्षेत्र के लिंगमपल्ली और विकाराबाद खंड के मध्य जो है चलाया जा रहा है, और धीरे-धीरे पूरे भारतवर्ष में इसे चलाया जाएगा। तो ये कवच से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को आपको ध्यान रखना है। और कवच से रिलेटेड अगर हम बात करें तो एक किलोमीटर पर जो खर्च बैठा है वो लगभग 30 से 40 लाख रुपए का बैठा है बैठा है। और 2022 और 23 के बजट में भी इसके लिए एक अलग से बजट का एलोकेट किया गया है, ताकि इसका विस्तार जो है पूरे भारतीय रेलवे में किया जा सके।
अगला, भारत सरकार द्वारा नारी शक्ति पुरस्कार 2022 से कितनी महिलाओं को सम्मानित किया गया है? ध्यान रखिएगा, जो नारी शक्ति पुरस्कार है ये नारियों को दिया जाने वाला, यानी कि महिलाओं को दिया जाने वाला भारत का सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार है और यहां से क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। अब ध्यान रखिएगा कि वर्ष 2022 में कुल कितनी महिलाओं को जो है नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया, तो उनका जो टोटल नंबर है वो है आपका 29। कब दिया गया? तो 8 मार्च को दिया गया। 8 मार्च को क्या होता है? तो 8 मार्च को आपका अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। ठीक, अब पहला महिला दिवस कब मनाया गया अगर आपसे पूछा जाता है क्वेश्चन, तो पहला महिला दिवस याद रखिएगा 1909 में मनाया गया था। कहां? अमेरिका में। अब उसके बाद यूनाइटेड नेशन द्वारा इस महिला दिवस को कब अडॉप्ट किया गया यह भी याद रखिएगा, तो 1977 में यूनाइटेड नेशन के द्वारा महिला दिवस को जो है अडॉप्ट किया गया और पूरे विश्व भर में महिला दिवस मनाया जाने लगा। एक इंपॉर्टेंट और फैक्ट रखिएगा कि women and child development ministry government of India के द्वारा 1 मार्च से लेकर 7 मार्च तक प्रत्येक वर्ष जो है महिला सप्ताह के रूप में मनाया जाता है। यहां से भी आपसे क्वेश्चन जो है पूछा जा सकता है कि महिला सप्ताह दिवस कब मनाया जाता है और किसके द्वारा मनाया जाता है, तो इस बात को भी याद रखिएगा। और जैसे मैंने बोला कि 8 मार्च को जो है महिला अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाता है और भारत में महिलाओं को दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है। यह भी ध्यान रखिएगा कि यह पुरस्कार किसके द्वारा दिया जाता है, तो यह पुरस्कार जो है women and child development ministry के द्वारा दिया जाता है ताकि इन्हें इंपावर किया जा सके। 1999 में अगर आप देखोगे तो इसे दूसरे नाम से जाना जाता था, जैसे स्त्री शक्ति पुरस्कार, लेकिन 2015 में इसका पुनर्गठन किया गया और 2015 में पुनर्गठन करने के बाद इसे नारी शक्ति पुरस्कार के नाम से जाना जाने लगा। अब यह पुरस्कार जो है 6 संस्थागत और 2 व्यक्तिगत श्रेणियों में दिया जाता है। ठीक, चलिए अगला, हाल ही में made in India peta scale super computing Param Ganga कहां स्थापित किया गया है? परम गंगा सुपर कंप्यूटर, ठीक, सुपर कंप्यूटर से रिलेटेड जब भी, भी आप क्वेश्चन देखो तो कुछ पॉइंट्स को याद रखना कि सुपर कंप्यूटर का जो तीव्रता है किस पैमाने से मापा जाता है। सुपर कंप्यूटर भारत में आ, जो है हाल ही में 500 में भी आया था, जो ग्लोबल सुपर कंप्यूटर उसमें 500 में भी आया था। इसके अलावा हाल ही में जो भारत का सबसे तेजी यानी कि सबसे तेज क्षमता वाला जो सुपर कंप्यूटर लॉन्च किया गया उसके बारे में भी आपको याद रखना है। लेकिन आप यहाँ पर पहले आप इसका आंसर देख लो, उसके बारे में अदर फैक्ट्स बताता हूं मैं। तो मेड इन इंडिया यानी कि पूरी तरह से यह स्वदेशी सुपर कंप्यूटर है, ये याद रखिएगा। और peta scale super computer Param Ganga कहां स्थापित किया गया है, तो ये आपका स्थापित किया गया है आईआईटी रुड़की में। अब इससे रिलेटेड पहले कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लो। जैसे मैंने बोला कि यह पूरी तरह से स्वदेशी है और इसे जो है राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन यानी कि नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन के तहत में स्टैब्लिश किया गया है और आईआईटी रुड़की में इसे स्थापित किया गया है। परम कंप्यूटर यानी कि परम गंगा सुपर कंप्यूटर का जो क्षमता है 1.66 पी फ्लॉप है और इसकी जो स्पीड है वो नापने का पैमाना पी फ्लॉप ही होता है। पी फ्लॉप का मतलब है आपका peta floating point operation per second, इसे याद रखिएगा। और इसे राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन के तहत में तैयार किया गया है। किसके द्वारा तैयार किया गया है ये बात को भी याद रखिएगा, सी डैक द्वारा इसे डिजाइन और कमीशन किया गया है। और किस मिशन के तहत में, तो सुपर कंप्यूटर मिशन के तहत। अब यहां पर आपको कुछ और बातें याद रखने की जरूरत है, जैसे ये राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन है क्या, तो राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन जो है वो ministry of electronics and information technology के द्वारा और इसके साथ ही साइंस एंड टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट दोनों के साथ में मिलकर इसे सी डैक द्वारा जो है वो संचालित किया जाता है, सी डैक द्वारा संचालित किया जाता है। और साथ में आई I S C Bangalore द्वारा भी इसे जो है वो संचालित किया जाता है राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन को। इसके अलावा आपको यह भी याद रखना है कि हाल ही में यानी कि फरवरी 2022 में भारत का सबसे फास्टेस्ट सुपर कंप्यूटर कमीशन किया गया, जिसका नाम था परम आ, परम प्रवेग, जिसे कहां कमीशन किया गया है, आईआईएससी बेंगलुरु में। इसके बारे में भी याद रखिएगा। और भारत का पहला सुपर कंप्यूटर जिसे टॉप 100 में शामिल किया गया पूरी दुनिया का, उसका नाम था परम सिद्धि। और दुनिया का सबसे फास्टेस्ट सुपर कंप्यूटर कौन से देश में कमीशन किया गया है, तो उसे कमीशन किया गया है आपका इसी साल यानी कि जनवरी 2022 में, जिस कहाँ कौन से देश में कमीशन किया गया है, जापान में। और उस सुपर कंप्यूटर का नाम क्या है, तो द फुगाकू सुपर कंप्यूटर. तो ये भी आप इस टॉपिक से रिलेटेड याद रखिएगा। चलिए अगला, धर्म गार्जियन नामक युद्धाभ्यास भारत किस देश के साथ में मिलकर आयोजित करता है, तो धर्म गार्जियन की अगर हम बात करें तो ये इसकी शुरुआत हुई थी 2018 में, एक वार्षिक युद्धाभ्यास है, याद रखिएगा। और प्रत्येक वर्ष यानी कि वार्षिक है तो प्रत्येक वर्ष ही होगा, ये भारत में ही आयोजित किया जाता है। और इस साल कहाँ आयोजित किया गया, तो इसका आयोजन बैंगलोर में किया गया। अब किसके साथ में करता है, तो जापान के साथ में करता है। इससे रिलेटेड कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लो। कब से कब तक इसका आयोजन किया गया इस साल, तो 27 फरवरी 2022 से 10 मार्च 2022 तक किया गया। अब इसके अलावा भारत जापान के साथ और कौन-कौन सा युद्धाभ्यास करता है, तो सिन्यू अभ्यास याद रखिएगा, ये भारत और जापान के बीच में एक क्या है, वायु सेना अभ्यास है। इसके अलावा एक और याद रखिएगा जीमेक्स, ये किसके साथ में करता है, तो ये भी जापान के साथ में, यानी कि हम डिस्कस करें कि जापान के साथ भारत और कौन-कौन से जो है युद्धाभ्यास करता है। यह एक समुद्री अभ्यास है। और इसके अलावा एक सहयोग काइजिन, सहयोग काइजिन के बारे में भी आप याद रखिएगा। ये भी भारत और जापान के बीच में एक युद्धाभ्यास है जो कि तटरक्षक युद्धाभ्यास है, तो इसके बारे में भी आपको याद रखना होगा। इसके बाद एक नौसेना अभ्यास है जिसे मालाबार के नाम से जाना जाता है, इसमें भी जापान और भारत शामिल हैं, लेकिन इसके अलावा अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया भी शामिल हैं, ये भी आपको याद रखना होगा। अगला, अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाजी खेल महासंघ यानी कि आईएसएसएफ विश्व कप 2022 में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? चार, पांच, छह या फिर सात। तो याद रखिएगा कि इस खेल में भारत ने प्रथम स्थान प्राप्त किया है टोटल सात मेडल जीतकर, तो इसका आंसर हो जाएगा डी आपका सात। इससे रिलेटेड कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लेना। इसका आयोजन कहां किया गया? तो मिस्र में किया गया। मिस्र में कहां? मिस्र के काहिरा में। कब से कब तक किया गया? छब्बीस फरवरी से आठ मार्च दो हज़ार बाईस तक किया गया। भारत ने इसमें कुल जो है आ, सात पदक जीता है, जिसमें से चार, चार आपका स्वर्ण पदक हो गया, दो आपका सिल्वर हो गया और इसके अलावा एक आपका कांस्य हो गया। और इस तरह से भारत जो है इसमें पहले स्थान पर रहा। दूसरे स्थान की अगर हम बात करें तो नॉर्वे छह पदक के साथ इसमें दूसरे नंबर पर रहा। और अगर हम तीसरे नंबर की बात करें तो तीसरे नंबर पर आपका यहां फ्रांस रहा। और इस विश्व कप में साठ देशों के पांच सौ से अधिक खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया। भारत पहले स्थान पर रहा है, इसलिए यह इंपॉर्टेंट हो जाता है, यहां से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगला है, हाल ही में प्रमुख उर्वरक निर्माता Southern Petrochemical Industry Corporation Limited ने थूथुकुडी तमिलनाडु में तैरते हुए सौर ऊर्जा यानी कि फ्लोटिंग सोलर प्लांट की स्थापना की है। इसकी क्षमता कितनी है? लेकिन इस फ्लोटिंग सोलर प्लांट से पहले एक फ्लोटिंग सोलर प्लांट के बारे में आप जरूर याद रखना, क्योंकि यह बहुत न्यूज में भी रहा है और बहुत ही चर्चित रहा है, जिसे कि अगस्त दो हज़ार इक्कीस में कमीशन किया गया था। कहां का ये, कहां की मैं बात कर रहा हूं? तो ये आंध्र प्रदेश के फ्लोटिंग सोलर प्लांट की मैं बात कर रहा हूं, जिसकी क्षमता पच्चीस मेगावाट का था और इसके साथ ही सौ एकड़ में इसको स्थापित किया गया था, जो कि भारत का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर प्लांट, और ऐसा कहा जाता है कि यह भारत का सबसे पहला फ्लोटिंग सोलर प्लांट भी था, जिसको स्टैब्लिश किया था भेल ने, यानी कि भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड ने। और यह प्लांट किसका है? तो यह प्लांट है एनटीपीसी का। अब इसकी बात हो गई, अब बात इसकी, तो इसकी क्षमता कितनी है जितना तमिलनाडु में जो इस फ्लोटिंग सोलर प्लांट को स्टैब्लिश किया गया है, तो बयालीस मिलियन यूनिट पर साल इसकी क्षमता है। और तमिलनाडु के मुख्यमंत्री का यह दावा है कि यह भारत का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट है। अब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स और याद रखना है, जैसे कि इसको स्टैब्लिश किसके द्वारा किया गया, तो इसको स्टैब्लिश किया गया उर्वरक निर्माता Southern Petrochemicals Industry Corporation Limited के द्वारा। अगर पूछा जाता है तो आपको याद होना चाहिए। लागत कितना है, तो one five zero point फोर करोड़ रुपए इसकी लागत है और 42 मिलियन यूनिट बिजली पैदा करने की क्षमता है प्रत्येक साल। इसके बारे में याद रखिएगा। अगला, युविका नामक कार्यक्रम किसके द्वारा संचालित किया जाता है? युविका का मतलब है युवा युवा विज्ञानी कार्यक्रम। इसका संचालन किसके द्वारा किया जाता है? तो इसका संचालन किया जाता है इसरो यानी कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। किस उद्देश्य के साथ में किया जाता है? ताकि बच्चों में सैटेलाइट साइंस को या फिर रॉकेट साइंस को समझने की क्षमता जो है विकसित हो सके और इस तरफ वो इंटरेस्ट ले सके। अब इसका जो एलिजिबिलिटी है वो कक्षा आठ तक है, यानी कि कक्षा आठ में अगर वो कोई बच्चा अच्छे ग्रेड से पास हुआ हो तो वो इसमें शामिल हो सकता है। साथ में ये भी देखा जाता है कि वो पिछले दो से तीन सालों में किस तरह से विज्ञान मेला में उन्होंने पार्टिसिपेट किया, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे हो, चाहे स्टेट लेवल पे हो, चाहे नेशनल लेवल पे हो। तो ऐसे बच्चों को जो है इसरो अपने केंद्र में बुलाकर सारी चीज़ों का प्रशिक्षण भी देती है और किस तरह से रॉकेट साइंस काम करता है, किस तरह से उनका कैरियर बन सकता है, इन सारे मुद्दों पे बात किया जाता है। अब युविका का फुल फॉर्म भी याद रखिएगा, युवा विज्ञानी कार्यक्रम। अब 2022 से रिलेटेड ये न्यूज़ में इसीलिए है क्योंकि इसका आयोजन जो है होने वाला है कब से? 16 मई से लेकर 28 मई 2022 तक। ये कुछ पॉइंट्स और आप याद रख लो, जैसे कि सबसे पहला युविका कार्यक्रम कब चलाया गया, तो इसे लॉन्च किया गया था 18 जनवरी 2019 को। लेकिन यह कार्यक्रम लॉन्च कब हुआ? 17 मई 2019 को। 18 जनवरी 2019 को इस कार्यक्रम की घोषणा हुई थी, माफ कीजिएगा, और 17 मई को इसको लॉन्च किया गया था। और लॉन्च किसने किया था? तो तत्कालीन इसरो के प्रमुख के सिवन, जो कि अब ये प्रमुख नहीं है। अब प्रमुख कौन है? तो अब वर्तमान समय में इसरो के प्रमुख कौन है? तो एस सोमनाथ वर्तमान समय में इसरो के प्रमुख हैं, जिन्हें जो है 15 जनवरी 2022 को अपॉइंट किया गया। तो अगर आपसे पूछा जाता है कि वर्तमान समय में इसरो के प्रमुख कौन है, तो एस सोमनाथ के बारे में याद रखिएगा। किनकी जगह पे अपॉइंट किया गया है, तो के सिवन के बारे में अपॉइंट किया गया है। इनके बारे में एक और फैक्ट रखिएगा कि अब ये केरल के पांचवें ऐसे व्यक्ति बन चुके हैं जिन्होंने इसरो की प्रमुखता यानी कि जो है उसके प्रमुख नियुक्त किए गए हैं। अगर आपसे पूछा जाता है कि इसरो का हेडक्वार्टर कहाँ है, तो याद रखिएगा इसरो का हेडक्वार्टर जो है आपका बेंगलोर में है। पहला अध्यक्ष यानी कि पहला चेयरमैन कौन था इसरो का, इनके बारे में भी याद रखिएगा, सतीश धवन।
तो ये भी आपको पता होना चाहिए। ठीक, चलिए आगे बढ़ें। और इसरो का हेडक्वार्टर बेंगलुरु में, और इसरो के प्रमुख, पहले प्रमुख कौन है, इनके बारे में भी आप याद रखिएगा। और इसरो के बारे में एक फैक्ट और याद रखिएगा कि ये सीधा प्राइम मिनिस्टर ऑफिस को रिपोर्ट करती है। अंतरिक्ष विभाग जो है सीधा प्राइम मिनिस्टर के अंडर में काम करता है, यानी कि प्रधानमंत्री ऑफिस के अंडर में काम करता है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय बीमा नियामक और विकास प्राधिकरण यानी कि इंश्योरेंस रेगुलेटरी डेवलपमेंट अथॉरिटी की बात हो रही है यहां पर, और इनके हाल ही में अध्यक्ष अपॉइंट किए गए हैं। इनका नाम क्या है? तो इनका नाम है देवाशीष पांडा। अगर हम इंश्योरेंस अगर हम Indian insurance regulatory and development authority की बात करें तो इसे जो है एक एक्ट के तहत पारित किया गया था, और एक एक्ट के तहत कब इसे पारित किया गया है ये आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है। लेकिन सबसे पहले इनके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं, देवाशीष पांडे के बारे में। तीन साल तक के कार्यकाल के लिए इन्हें जो है भारतीय बीमा नियामक और विकास प्राधिकरण के लिए अध्यक्ष के तौर पर नियुक्त किया गया है। किन की जगह पे नियुक्त किया गया है? तो सुभाष चंद्र खूंटिया की जगह पे नियुक्त किया गया है। अब यहाँ पर यह समझ लो कि इंडियन बीमा रेगुलेटरी एंड डेवलपमेंट अथॉरिटी जो है इसका उद्देश्य क्या है गठन करने के पीछे का। तो जो भी इंश्योरेंस से जुड़ी कंपनियां हैं उनको रेगुलेट करने का जो काम है वो सही तरीके से काम कर सके, किसी तरह से कोई फ्रॉड ना कर सके, प्रॉपर रेगुलेट रेगुलेट उसे किया जा सके। तो इसीलिए जो है insurance regulatory and development authority of India का गठन किया गया है, और इसे जो है एक एक्ट के तहत पारित किया गया है। उस एक्ट का नाम है और उस एक्ट का नाम है insurance regulatory and development authority act 1999। इस एक्ट के तहत में गठित एक बॉडी है और ये सीधा जो है वित्त मंत्रालय को रिपोर्ट करता है। ठीक बात, चलिए आगे बढ़े। अगला क्या चले गया, ठीक। Trends in international arm transfers 2021 report के अनुसार भारत ने वैश्विक हथियारों के आयात का कितना परसेंट हिस्सा आयात किया, और यह रिपोर्ट किसका है? सिप्री का है। सिप्री का मतलब क्या है? Stockholm international peace research institute. इसके द्वारा हर साल एक रिपोर्ट रिलीज किया जाता है और यह बताया जाता है कि कौन से देशों ने सबसे ज्यादा आयात किया, कौन से देश ने सबसे ज्यादा इसके अलावा निर्यात किया, यानी कि इंपोर्ट और एक्सपोर्ट पे यह रिपोर्ट रिलीज किया जाता है, कौन से देश के पास में कितना हथियार है। तो हथियारों पे खासकर यह इंस्टीट्यूट वर्क करता है और इस यानी कि trend trend in international arm transfer 2021 के अनुसार भारत ने 2017 से 2021 की अवधि के दौरान 11% का जो है वो पूरे ग्लोबल में जितना भी आयात, जिन कंट्रीज के द्वारा भी आयात किया गया, उसका जितना भी हिस्सा बनता है उसका 11 परसेंट हिस्सा जो है भारत ने अकेले आयात किया है। और आयात करने वाले और टॉप कंट्रीज की अगर हम बात करें तो भारत तो है ही 2017 से 21 के दौरान, इसके अलावा सऊदी अरब, मिस्र, ऑस्ट्रेलिया और चीन, ये टॉप फाइव कंट्रीज आ जाते हैं, ये आयातक हैं। और अगर हम एक्सपोर्टर की बात करें तो अमेरिका, रूस, फ्रांस, चीन और जर्मनी आ जाता है, ये सबसे बड़े एक्सपोर्टर हैं यानी कि निर्यातक हैं। और इस दौरान 2017 और 21 की अवधि के दौरान ही देखोगे कि सिर्फ पांच आयातक जो है टॉप फाइव कंट्रीज हैं, ये आयात का लगभग 38 परसेंट हिस्सा इन्होंने ही इंपोर्ट किया है। जितने भी इंपोर्ट हुए उसका 38 परसेंट हिस्सा जो है वो इन पांच कंट्रियों ने आ, आ, जो है इंपोर्ट किया है और इसका 11 परसेंट जो है वो भारत ने ही इंपोर्ट किया है 2017 और 21 के दौरान। इससे रिलेटेड अगर कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखो देखोगे तो भारत सबसे ज्यादा कौन से कंट्री से इंपोर्ट करता है हथियार, तो आता है आपका पहले नंबर पे रसिया, दूसरे नंबर पे अगर हम बात करें तो आता है फ्रांस, और जिससे जो डिफेंस डील है पिछले कुछ समय में बढ़ा है। लेकिन अगर आप भारत के इस आंकड़े पर नजर डाल रहे हो तो एक आंकड़े पे आपको और नजर डालना चाहिए कि दो अवधि के दौरान, दो अवधि किसकी, 2011 से लेकर 2000, सॉरी 2016 और 2017 से लेकर 2021, इन दो अवधियों के दौरान भारत में इंपोर्ट का जो परसेंटेज है वो 45 परसेंट तक डाउन हुआ है हथियारों को आयात करने में। यह भी एक बहुत इंपॉर्टेंट आंकड़ा है, आपको ध्यान रखने की जरूरत जो है वो है। अच्छा, एक खास बात और है कि जो 2022 और 23 का रक्षा बजट है उसमें से 68 परसेंट जो बजट है वो खुद घरेलू ही हथियारों को उत्पादन करने से संबंधित एलोकेट किया गया है, ताकि भारत इस दिशा में सक्षम बन सके, किसी पे निर्भर न रहे। इसीलिए भारतीय इंफ्रास्ट्रक्चर को बूस्ट करने के लिए इस साल के बजट में 68 परसेंट का जो बजट है वो खर्च किस पे किया जाएगा, भारत के इंफ्रास्ट्रक्चर पे किया जाएगा, ताकि वहीं पर जितने भी हथियार हैं वो भारत में ही बने, ताकि भारत आत्मनिर्भर बन सके। अगला, हाल ही में पंजाब के नए मुख्यमंत्री के रूप में किन्होंने शपथ ली? आपको पता है कि हाल ही में पांच राज्यों में विधानसभा का चुनाव हुआ। पांच राज्यों में से चार राज्यों में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने जा रही है और एक राज्य में आपका आम आदमी पार्टी की सरकार जो है वो बनी। तो पंजाब के नए मुख्यमंत्री के रूप में किन्होंने शपथ लिया? भगवंत मान। इससे पहले पंजाब के मुख्यमंत्री कौन थे? चरणजीत चन्नी। और इनसे भी पहले कौन थे? तो कैप्टन अमरिंदर सिंह। ये तो हो गई पंजाब के मुख्यमंत्री की बात। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको याद रखना है, जैसे पंजाब में विधानसभा की कुल सीटें कितनी है? 117, ये आप याद रखिएगा। अगर हम पंजाब से बाहर चले जाते हैं उसके बाद हम बात करते हैं उत्तराखंड का। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री के रूप में किन्होंने शपथ लिया? तो पुष्कर सिंह धामी ने जो है वो उत्तराखंड का शपथ जो है उत्तराखंड के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लिया। अब उत्तराखंड में विधानसभा की कुल कितने सीटें हैं? 70। इसके बाद अगर हम गोवा की बात कर लेते हैं तो गोवा में हालांकि अभी मुख्यमंत्री ने शपथ नहीं लिया है, लेकिन गोवा में भी आपको याद रखना है विधानसभा की कुल कितनी सीटें हैं? 40। और जो पांच राज्यों में अभी हाल ही में चुनाव हुआ तो इसमें सबसे कम विधानसभा की सीटें कहाँ हैं? आपका गोवा में है, ये याद रखिएगा। इसके अलावा और कौन से राज्य में चुनाव हुआ तो बात करते हैं हम मणिपुर की। तो मणिपुर में विधानसभा की कुल कितनी सीटें हैं? 60। और यहां पर मुख्यमंत्री के रूप में किन्होंने शपथ लिया? किन्होंने मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लिया? तो बीरेन सिंह ने शपथ लिया, एन बीरेन सिंह। ठीक, अब इतने के बाद हम बात करते हैं यूपी की। यूपी में विधानसभा की कुल कितनी सीटें हैं? याद रखिएगा 403। अब ये 403 लेजिस्लेटिव असेंबली का है। अब हम लेजिस्लेटिव काउंसिल की अगर हम बात करें, विधान परिषद की बात करें, तो यूपी में विधान परिषद भी है जहां पर 100 सीटें हैं। मुख्यमंत्री कौन? तो योगी आदित्यनाथ जो है यहां पर मुख्यमंत्री के रूप में इन्होंने शपथ लिया। लेजिस्लेटिव काउंसिल की अगर हम बात करें तो भारत के कितने राज्यों में अभी वर्तमान समय में लेजिस्लेटिव काउंसिल है? तो 6 राज्यों में है। ये 6 राज्य कौन कौन से हैं? तो सबसे पहला तो आपका यूपी ही हो गया, उसके बाद आपका बिहार हो जाता है, उसके बाद आपका तेलंगाना हो जाता है, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका और महाराष्ट्र। ये 6 ऐसे राज्य हैं जहां पर वर्तमान समय में लेजिस्लेटिव काउंसिल है। सात हुआ करता था, लेकिन जम्मू कश्मीर में 2019 में लेजिस्लेटिव काउंसिल वहां पर खत्म हो गया, क्योंकि जम्मू कश्मीर का विघटन करके दो केंद्र शासित प्रदेशों में उसे डिवाइड कर दिया गया। ठीक, तो छह लेजिस्लेटिव काउंसिल है, लेकिन छह में से आंध्र प्रदेश वाला जो लेजिस्लेटिव काउंसिल है आपका, इसे समाप्त करने के लिए आंध्र प्रदेश की विधानसभा ने एक विधेयक जो है पारित कर लिया, लेकिन केंद्र सरकार के पास में अभी यानी कि संसद में लंबित है। तो अभी याद रखिएगा कि वर्तमान समय में किस तरह से लेजिस्लेटिव काउंसिल है या फिर जो पांच राज्यों में चुनाव हुआ है उसके कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स याद रखिएगा, जहां सबसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। अगला, वैश्विक खुशहाली रिपोर्ट 2022 यानी कि ग्लोबल हैप्पीनेस इंडेक्स 2022 में भारत ने कौन सा स्थान प्राप्त किया है? याद रखिएगा जब भी ग्लोबल हैप्पीनेस इंडेक्स रिलीज किया जाता है तो उसके जो पैरामीटर्स हैं वो आप ये पैरामीटर मत सोचिएगा कि उन लोग ये सर्च करते होंगे जा जाकर कि कौन कितना खुश है, या फिर उससे पूछते हैं कि क्या तुम खुश हो, उस आधार पर यह इंडेक्स रिलीज किया जाता है। अगर आप ऐसा सोचते हैं तो ऐसा बिल्कुल मत सोचिएगा। यह इंडेक्स किस आधार पर निकाला जाता है मैं बताऊंगा, लेकिन इससे पहले आप ध्यान रखिएगा कि भारत को इस रिपोर्ट में रैंक मिला है 136। इससे पहले जो था यानी कि पिछले साल 139 था, यानी कि तीन अंकों का सुधार हुआ है।
ठीक, अब 20 मार्च को प्रत्येक साल जो है हैप्पीनेस डे मनाया जाता है, इंटरनेशनल हैप्पीनेस डे। इसी दिन जो है वैश्विक खुशहाली रिपोर्ट रिलीज किया जाता है। पहला खुशहाली रिपोर्ट कब रिलीज किया गया? 2012 में किया गया। ये इसका 10वां वर्षगांठ था। और अब इसमें देखा क्या जाता है, इसके पैरामीटर्स क्या है, तो पर कैपिटा इनकम देखा जाता है प्रॉपर, यानी कि उनका जो जीडीपी है पर कैपिटा वो किस हिसाब से है। इसके अलावा सोशल सपोर्ट उन्हें किस तरह से मिल रहा है या फिर उनका सोशल सपोर्ट किस प्रकार से है। जो रोजमर्रा जीने के लिए जिन चीज़ों की आवश्यकता होती है, एक स्वस्थ रहने के लिए जिन चीज़ों की आवश्यकता होती है वो आपकी पूर्ति किस प्रकार से हो रही है, आपके अंदर निर्णय लेने की स्वतंत्रता किस प्रकार से, भ्रष्टाचार की धारणा जो है आपके अंदर किस प्रकार से। तो इन कुछ पैरामीटर्स के आधार पे 150 कंट्रीज का जो है ग्लोबल हैप्पीनेस इंडेक्स तैयार किया जाता है। टॉप कंट्रीज का नाम याद रखिएगा, फिनलैंड जो है लगातार पांचवी बार सबसे खुशहाल देश बना है। इसके बाद दूसरा नंबर आता है किसका, डेनमार्क का आता है। इसके बाद अगर सबसे इंप्रूवमेंट वाले हम कंट्रीज की बात करें तो सर्बिया, बुल्गारिया और आपका रोमानिया आ जाता है। इसके अलावा अगर हम सबसे नाखुश कंट्रीज की बात करें तो अफगानिस्तान आ जाता है। उसके बाद लेबनान, जिम्बाब्वे या फिर रवांडा जैसे कंट्रीज का नाम आ जाता है। और भारत, जैसे मैंने बोला कि मामूली सुधार देखा गया तीन अंकों का, एक सौ उनतालीस से एक सौ छत्तीसवें स्थान पर पहुंच गया। रैंक भारत के याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगला, हाल ही में जापानी प्रधानमंत्री फुमियो किशिदा द्वारा भारत की यात्रा के दौरान भारत में कितने करोड़ रुपए की निवेश की घोषणा की गई है और यह निवेश जो है वो अगले पांच वर्षों के लिए किया गया है। राशि कितना है, तो राशि है आपका 3.2 लाख करोड़ रुपए अगले पांच सालों में भारत में निवेश किया जाएगा। भारत और जापान के अगर रिलेशन की बात करें तो अमेरिका और रूस के बाद जापान ऐसा कंट्री है जिसके साथ भारत टू प्लस टू डायलॉग आयोजित करता है। टू प्लस टू डायलॉग मतलब कि दोनों ही कंट्री के विदेश मंत्री और रक्षा मंत्री जो हैं इस डायलॉग में हिस्सा लेते हैं। तो भारत तीन देशों के साथ अभी टू प्लस टू डायलॉग करता है, जापान, रसिया और अमेरिका। ठीक, याद रखिएगा। और भारत का पहला बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट जिसे कि मुंबई से दिल्ली तक चलाना है, और इस प्रोजेक्ट में जो फंड किया गया है यानी कि जो लोन दिया गया है कितना, 90 बिलियन डॉलर का, वो किसके द्वारा दिया गया है, 0.001% इंटरेस्ट पर जापान द्वारा ही फंडिंग किया जा रहा है और टेक्निकल सपोर्ट भी दिया जा रहा है। तो इससे रिलेटेड भी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आप याद रखिएगा। अगला, जापान के प्रधानमंत्री अगले पांच वर्ष में, हाँ ये ध्यान रखिएगा, कितना, बयालीस अरब डॉलर का ये लगभग रकम होता है। अगला, हाल ही में दक्षिण कोरिया के नए राष्ट्रपति के रूप में किन्होंने शपथ ली है? साउथ कोरिया। अगर कोई भी न्यू अपॉइंटमेंट होता है तो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो पहला यूं सुक योल, ये आपका सही आंसर होगा। कैटलिन नोवाक, इनके बारे में भी याद रखिएगा, इन्हें हाल ही में जो है हंगरी का प्रधानमंत्री अपॉइंट किया गया है। अब इसके अलावा हम फ्रैंक वॉल्टर स्टीनमेयर की बात करें तो इन्हें हाल ही में जो है कहां का, जर्मनी का प्रधानमंत्री अपॉइंट किया गया है। और दक्षिण कोरिया की यहां पर बात किया गया था, नए राष्ट्रपति के रूप में किन्हें अपॉइंट किया गया है, तो इनका नाम आप याद रखिएगा। अब जापान की हम सॉरी दक्षिण कोरिया की अगर हम बात करें तो हम जब यूक्रेन की बात कर रहे थे, रसिया की बात कर रहे थे, तो हमने वहां पर ब्लैक सी के बारे में पढ़ा। और जब अब हम साउथ कोरिया की बात कर रहे हैं तो यहां पर आपको एलओसी के बारे में याद रखना है। ये एलओसी कहां स्थित है? जैसे देखो ब्लैक सी कहां स्थित था, तो पूर्वी आ, पूर्वी यूरोप में स्थित था, तो उसी तरह से एलओसी जो है वो पूर्वी एशिया में स्थित है, चाइना और साउथ कोरिया के बीच में है ये सी। और साउथ कोरिया का राजधानी क्या है? सियोल। और साउथ कोरिया के बारे में एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स रखिए, याद रखिएगा कि साउथ कोरिया को जो है शांति का भूमि कहा जाता है, तो इस बात को भी आप याद रखिएगा। ठीक, चलिए अगला है, हाल ही में सेबी यानी कि security exchange board of India की पहली महिला चेयरपर्सन किन्हें अपॉइंट किया गया है? सेबी क्या है? रेगुलेट करती है किसे? सिक्योरिटी को, यानी कि जो शेयर मार्केट में आप इन्वेस्ट करते हैं, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हैं, तो उस मार्केट को रेगुलेट करने का कार्य जो है वो सेबी का यानी कि security exchange board of India का है। तो पहली महिला चेयरपर्सन अपॉइंट की गई है, ये माधवी पुरी बुच है और इससे पहले ये जो है आईसीआईसीआई में सिक्योरिटीज हेड थी, यानी कि शेयर मार्केट से रिलेटेड आईसीआईसीआई बैंक का जो भी सारी चीजें था उसको हेड कर रही थी। ठीक, तो याद रखिएगा, गीता गोपीनाथ नाम भी याद रखिएगा, ये भी बहुत फेमस नाम है। इन्हें आईएमएफ का चीफ इकोनॉमिस्ट बनाया गया है, यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का। जयंती घोष का भी हाल ही में जो है हाई लेवल, इन्हें हाल ही में हाई लेवल एडवाइजरी बनाया गया है, कहाँ? यूनाइटेड नेशन इफेक्टिव मल्टीलेटरलिज्म में। तो इस बात को भी आप ध्यान रखिएगा, ये तीनों बहुत ही इंपॉर्टेंट नेम है। अगर हम सेबी की बात करें, इसके अलावा सेबी के बारे में भी आप याद रखिएगा, इसे फॉर्म कब किया गया? अप्रैल 1988 स्टैब्लिश किया गया था, लेकिन स्टैचुरी बॉडी यानी कि एक वैधानिक निकाय का भी बना, तो याद रखिएगा 1992 में सेबी एक्ट पारित किया गया, यानी कि security exchange board of India act के तहत 1992 में इसे किया गया और जनवरी 30 जनवरी से यह जो है स्टैचुरी बॉडी बन गया। हेडक्वार्टर इसका कहाँ है? तो मुंबई महाराष्ट्र में है। तो इस तरह से इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी आप याद रखिएगा। अगला जो है वो है प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो इससे पहले ही हमने डिस्कस किया था, 8 मार्च को प्रत्येक वर्ष जो है इंटरनेशनल वुमेन डे मनाया जाता है। पहला वुमेन डे कब मनाया गया? तो 1909 में मनाया गया। कहाँ मनाया गया? तो अमेरिका में मनाया गया। यूनाइटेड नेशन द्वारा कब अडॉप्ट किया गया? तो 1977 में इसे अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में अडॉप्ट किया गया। थीम याद रखिएगा, gender equality today for a sustainable tomorrow, ये इसका थीम है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में महान क्रिकेटर शेन वॉर्न का निधन हो गया है। इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। शेन वॉर्न आईपीएल के किस टीम का प्रतिनिधित्व कर चुके हैं, यानी कि कैप्टन रह चुके हैं? तो सही आंसर होगा राजस्थान रॉयल्स। पहला ही आईपीएल था 2008 का, इन्होंने राजस्थान रॉयल्स का प्रतिनिधित्व किया और विजेता भी राजस्थान की टीम बनी पहले आईपीएल का, जिसके कप्तान थे शेन वॉर्न। अगर हम शेन वॉर्न की बात करें तो शेन वॉर्न को स्पिन का जादूगर भी कहा जाता है। इनका जन्म 13 सितंबर 1969 को हुआ था। कहाँ के खिलाड़ी हैं? ऑस्ट्रेलिया के। डेथ कब हुए? इनका डेथ कब हुआ? 4 मार्च 2022 को हुआ, ये याद रखिएगा। इनका डेब्यू मैच याद रखिएगा भारत के ही खिलाफ था, आपका टेस्ट डेब्यू 2 जनवरी 1992 को, और ओडीआई 24 मार्च 1993 न्यूजीलैंड। इन्होंने सबसे ज्यादा विकेट लिया 708 टेस्ट मैच में, जो सेकंड नंबर पे है, इनसे पहले मुथैया मुरलीधरन है। ओडीआई की अगर हम बात करें तो दो सौ तिरानवे विकेट जो है इन्होंने one day international cricket match में लिया है। तो ये आपका नेशनल इंटरनेशनल current affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे लगभग 20 से 25 दिनों का, उन सभी को हमने डिस्कस किया है। अब इसके बाद जो होगा वो रेगुलर साप्ताहिक होगा, बेहतर कंटेंट के साथ होगा, बेहतर डिलीवरी होगा, जितना जोर हो सकता है उतना जोर लगाएंगे, लेकिन बस आप ये कीजिएगा कि कंसिस्टेंसी मेंटेन कीजिएगा, ये बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो आज के इस लेक्चर में फिलहाल इतना ही। Thank you, thank you very much.